इस video में मैं आपको google के ऐसे फाइव टिप्स एंड ट्रिक आपको बताने वाला हूं जिससे आप यूज करके अपने हर एक प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। यानी कि आप कोई भी google पे चीज़ कोई को सर्च करते हैं तो उसमें आपको बहुत सारे ऐसे आपको चीज़ मिलते हैं जो आपको ढूंढने पर नहीं मिलते हैं। लेकिन मैं जो आपको ये फीचर्स पाँच आपको बताने वाला हूँ जिसमें आपको तरह तरह कुछ ना कुछ आपको इसमें से सीखने को मिलेगा। तो चलिए आज की इस video में google के पांच ऐसे टिप्स एंड ट्रिक जान लेते हैं जो कि किस तरह से है। तो चलिए आज की इस video को शुरू करते हैं।
google का पहला टिप्स एंड ट्रिक। अब इसमें जानेंगे कि google बार में हम जाकर के कोई भी चीज़ को सर्च करते हैं। सर्च करने से पहले आपको यहाँ पर google जो दिखलाई दे रहा है वह सीधे दिखलाई दे रहा है, यानी कि आपको इसको उल्टा देखने के लिए आपको आकर एक वेबसाइट में जाना होगा जिसका नाम है, यहाँ पर सर्च बार में सर्च करेंगे google मिरर। तो यहाँ पर google मिरर को सर्च करेंगे तो सर्च करने के बाद आपको एक वेबसाइट यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो इस वेबसाइट पर क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। तो इस वेबसाइट पर क्लिक करने के बाद नीचे की ओर तरफ आएंगे तो यहाँ पर एक, एक फीचर्स आपको दे, दिया गया होगा google क्रेविटी का, आपको उसको पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको स्क्रीन में दिखाई दे रहा होगा यहाँ पर सभी चीज़ आपको यहाँ पर मिरर की तरह यानी कि उल्टा दिखाई दे रहा है। अब google के सेकेंड टिप्स एंड ट्रिक के बारे में बात करते हैं। तो आपने कभी ध्यान दिया होगा कि google बार में हम जब सर्च करते हैं तो सर्च के सामने यहाँ पर साइड में एक ऑप्शन यहाँ पर होता है जो कि यहाँ पर एक माइक होता है और यहाँ पर इसके साइड में एक कैमरा होता है। तो इस कैमरा का क्या वर्क होता है जो कि आप सिंपल से जानते होंगे कि यहाँ पर आप चीज़ को स्कैन करते हैं तो वहाँ पर स्कैन करने के बाद उसके बारे में जान पाते हैं। सेम चीज़ मैं आपको इसमें कुछ नया चीज़ आपको बताऊँगा। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए समझिए कि आपके मोबाइल में कोई ऐसा व्यक्ति का नाम है जिससे आप उस व्यक्ति का नाम नहीं जान पा रहे हैं, तो आपको तरह तरह के ऐसे एप्लीकेशन यूज करेंगे कि उस व्यक्ति का नाम जानने के लिए। लेकिन मैं इस कैमरे की ही मदद से आपको बताऊंगा कि कैसे आप आसान तरीके से उस व्यक्ति का नाम जान सकते हैं। तो एग्जाम्पल के लिए स्क्रीन पर देखिए कि वो कैमरे को ओपन करता हूँ और इस फोटो को स्कैन करता हूँ। स्कैन करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे कि यह फ़ोटो स्कैन हो रहा है और यहाँ पर इसके साइड में आपको नीचे की तरफ यहाँ पर इसका नाम जो स्कैन होकर के आ चुका है। तो इस व्यक्ति का नाम है रतन टाटा, यानी कि इस व्यक्ति का नाम इस फोटोज के जरिए से आपको यहाँ पर निकल के आ चुका है।
google का तीसरा टिप्स एंड ट्रिक।
आपने कभी ध्यान दिया होगा कि कोई भी बड़ा अक्षर होता है तो उसको हमको जानने के लिए हम google पर कोई भी चीज़ को सर्च करते हैं तो यहाँ पर देखेंगे कि इतने बड़े वर्ड को हम यहाँ पर आसान तरीके से कोई व्यक्ति पूछ देता है तो हम उसे नहीं जान पाते। लेकिन हम यहाँ पर एग्जांपल के थ्रू आप google पर कितने भी बड़े वर्ड को सर्च करेंगे तो सर्च करने के बाद यहाँ पर सर्च करने के बाद यहाँ पर लास्ट में इन वर्ड लिख देंगे और इन वर्ड लिखने के बाद सर्च करेंगे तो यहाँ पर आप आसान तरीके से देख सकते हैं कि यहाँ पर google का जो है वर्ड में यानी कि कितना भी बड़ा अक्षर होगा तो यहाँ पर वर्ड में आपको चेंजिंग करके दे देगा। अब बात करेंगे google के चौथे टिप्स एंड ट्रिक के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर google में हम जाकर के कोई भी मूवी को सर्च करते हैं। एग्जाम्पल के लिए आप समझिए कि आप अगर मूवी को कोई भी मूवी को देखना चाहते हैं, जैसे कि लेटेस्ट में कोई ऐसा मूवी आया होता है जिसको हम सर्च करते हैं, सर्च बार में आपको ढेर सारे आपको यहाँ पर दिखाई देंगे वेबसाइट, लेकिन आपको जो भी क्लिक करेंगे तो वहाँ पर आपको डाउनलोड करने के लिए तरह तरह के एनिमेशन आपको दिखाई देंगे, या फिर बहुत सारे ऐसे आपको वेबसाइट होगी जिसमें आपको मूवी डाउनलोड करने के लिए आपको दिखाया जाएगा। कोई भी आपको उस वेबसाइट में रियल मूवी नहीं मिलेगी। लेकिन मैं जो आपको इसमें तरीका बताने वाला हूँ, इससे आप आसान तरीके से सिर्फ एक क्लिक में आसान तरीके से अपनी मूवी को वॉच कर सकते हैं, यानी कि रियल मूवी को देख सकते हैं। तो मैं बताना चाहता हूँ कि यहाँ पर अगर google में जाएंगे और google में जाने के बाद आप अपने पहले अपने मूवी का नाम लिखने के बाद आपको उसके बाद यहाँ पर लिखना है google ड्राइव। google ड्राइव लिखेंगे तो आपको यहाँ पर फर्स्ट वेबसाइट जो आपको दिखाई दे रही है, तो आपको उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद आपको जो भी आपकी मूवी होगी आप उस मूवी को आसान तरीके से ओरिजिनल होगी और वो मूवी को देख सकते हैं।